नमस्कार, A1NEWS में आपका स्वागत है। मैं हूं शिवांगी। आज है 19 फरवरी, तो चलिए फटाफट जानते हैं बिहार की तमाम बड़ी खबरों को। पहली खबर है सिवान से, जहां रेलवे प्रशासन द्वारा पूर्वोत्तर रेलवे के वाराणसी मंडल के देवरिया सदर स्टेशन यार्ड में यातायात सुविधाएं बढ़ाने के लिए 19 फरवरी तक प्री नॉन इंटरलॉक एवं 20 से 22 फरवरी तक नॉन इंटरलॉक कार्य कराया जाएगा। इसको लेकर मार्ग समेत कई ट्रेनें निरस्त रहेगी। इस वजह से यात्रियों के लिए आवागमन कठिन होगा। वाराणसी रेल मंडल के पीआरओ अशोक कुमार ने बताया कि गोरखपुर से 19, 20, 21 एवं 22 फरवरी को चलने वाली 15028 गोरखपुर हटिया एक्सप्रेस निरस्त रहेगी। हटिया से 20, 21, 22 एवं 23 फरवरी को चलने वाली 15027 हटिया गोरखपुर एक्सप्रेस निरस्त रहेगी। गोरखपुर से 20, 21 एवं 22 फरवरी को चलने वाली 05142 गोरखपुर सिवान अनारक्षित विशेष गाड़ी निरस्त रहेगी। छपरा एवं नौतनवा से 20 एवं 22 फरवरी 21 फरवरी को चलने वाली 15105, 15106 छपरा नौतनवा छपरा एक्सप्रेस निरस्त रहेगी। गोरखपुर से 20, 21 एवं 22 फरवरी 2023 को चलने वाली 15131 गोरखपुर वाराणसी सिटी एक्सप्रेस निरस्त रहेगी। वाराणसी से 20 एवं 22 फरवरी 2023 को चलने वाली 15132 वाराणसी सिटी गोरखपुर एक्सप्रेस निरस्त रहेगी। मथुरा जंक्शन से 20 एवं 22 21 फरवरी 2023 को चलने वाली 22532 मथुरा जंक्शन छपरा एक्सप्रेस निरस्त रहेगी। छपरा से 20 फरवरी 2023 को चलने वाली 22531 छपरा मथुरा एक्सप्रेस निरस्त रहेगी। वहीं अमृतसर से 19 फरवरी को चलने वाली 15708 अमृतसर कटिहार एक्सप्रेस अपने निर्धारित मार्ग गोरखपुर देवरिया सदर सिवान के स्थान पर परिवर्तित मार्ग गोरखपुर कैंट कप्तानगंज थावे सिवान के रास्ते चलाई जाएगी। नई दिल्ली से 20 एवं 21 फरवरी 2023 को चलने वाली 02570 नई दिल्ली दरभंगा विशेष गाड़ी अपने निर्धारित मार्ग गोरखपुर देवरिया सदर सिवान के स्थान पर परिवर्तित मार्ग गोरखपुर कैंट कप्तानगंज थावे सिवान के रास्ते चलाई जाएगी। अमृतसर से 20 फरवरी को चलने वाली 15532 अमृतसर सहरसा एक्सप्रेस अपनी निर्धारित मार्ग गोरखपुर देवरिया सदर सिवान के स्थान पर परिवर्तित मार्ग गोरखपुर कैंट कप्तानगंज थावे सिवान के रास्ते चलाई जाएगी। अगली खबर, महाशिवरात्रि के मौके पर बिहार में जगह जगह शनिवार को शोभा यात्रा निकाली गई। वैशाली की शिव बारात में केंद्रीय मंत्री नित्यानंद राय भोलेनाथ के गाड़ीवान बने। समस्तीपुर के थानेश्वर स्थान और विद्यापति धाम में शिवजी के जलाभिषेक के लिए सुबह से लंबी कतारें लगने लगी। मधेपुरा के बाबा सिंहेश्वर नाथ मंदिर में भी भारी जनसैलाब उमड़ा है। बक्सर जिले के प्रसिद्ध ब्रह्मपुर मंदिर में हजारों की संख्या में लोग बाबा के जलाभिषेक के लिए आए हैं। दरभंगा के प्रसिद्ध कुशेश्वर स्थान पर भी अहले सुबह से श्रद्धालुओं का रैला रैली दिख रही है।
वैशाली के पातालेश्वर महादेव मंदिर से शनिवार को शिव बारात निकाली गई। केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय भोलेनाथ के गाड़ीवान बने और बैलगाड़ी लेकर आगे आगे चले। पीछे ढोल नगाड़े और गाजे बाजे के साथ झांकियां निकाली गई। झांकियों में देव, गंधर्व, भूत प्रेत के वेशभूषा में भक्त शामिल हुए। लोगों ने अपने घरों की छतों से शोभा यात्रा पर पुष्प वर्षा की। झांकी देखने के लिए हाजीपुर शहर में बड़ी संख्या में लोगों की भीड़ उमड़ पड़ी। शोभा यात्रा की लंबाई करीब दो किलोमीटर रही। बेगूसराय के गढ़पुरा स्थित प्रसिद्ध बाबा हरिगिरी धाम में महाशिवरात्रि पर आस्था का सैलाब उमड़ पड़ा। सुबह से ही कतारबद्ध श्रद्धालु शिवलिंग पर जलाभिषेक करते देखे गए। अगली खबर, भागलपुर जंक्शन पर RPF की विशेष टीम ने शुक्रवार को पैंतालीस दशमलव पाँच छह लाख के साथ पटना के बोरिंग रोड आ रहे दो लोगों को हिरासत में लिया। दोनों गुजरात के रहने वाले हैं। एक गुजरात के पाटन जिले के खोरसाम चनासमल का तो दूसरा महेसाणा जिले के छटियारडा राधनपुर का रहने वाला है। RPF ने रुपए आयकर विभाग के हवाले कर दिए। हालांकि आयकर विभाग ने बॉन्ड भरवाकर दोनों को छोड़ दिया और रुपए को जब्त कर लिया। RPF इंस्पेक्टर रणधीर कुमार को सूचना मिली थी कि सुबह चार बज चार बज के तीस मिनट पर हवाला के जरिए भारी मात्रा में नगद रुपए भागलपुर से बाहर भेजा जाना है। सूचना पर इंस्पेक्टर ने तत्काल टीम गठित की। इसमें Bhagalpur RPF SIPF SK Suman, ASI Rakesh, city Dharmendra Kumar, RPF CIB Malda, Bhagalpur IPF Shivshankar Singh को रखा। इसके बाद इंस्पेक्टर ने स्टेशन पर तलाशी अभियान शुरू कर दी। अगली खबर, बिहार में सूरज के तेवर तल्ख होने लगे हैं। राज्य में गर्मी ने दस्तक दे दी है। राजधानी पटना सहित राज्य भर में अधिकतम तापमान तेजी से ऊपर चढ़ा है। दोपहर में आसमान साफ होने से धूप का तीखापन बढ़ा है। तापमान बढ़ने से कई घरों में पंखे घनघनाने लगे हैं। मौसमविदों का कहना है कि धीरे धीरे पछुआ ठंडा हवा का प्रवाह पिछले चार पाँच दिनों में कमजोर हुआ है और अब दोबारा ठंड जैसी स्थिति बनने वाली नहीं है। सोमवार को उत्तर बिहार में आंशिक बादलों के छाने के आसार है, लेकिन अधिकतम तापमान में क्रमिक विकास की स्थिति राज्य भर में बनी रहेगी। हालांकि रात में आंशिक ठंड की स्थिति अभी एक हफ्ते से अधिक समय तक बनी रहेगी। अररिया जिले का फारबिसगंज सूबे में सबसे गर्म रहा, जहां अधिकतम तापमान तीस दशमलव दो डिग्री दर्ज किया गया। पटना का अधिकतम तापमान भी उनतीस दशमलव एक डिग्री दर्ज किया गया। पिछले चौबीस घंटों में अधिकतम तापमान की बढ़ोतरी से राज्य भर में गर्मी की दस्तक हुई है। पटना में एक दशमलव तीन डिग्री, रोहतास में दो दशमलव सात डिग्री, गया में एक दशमलव आठ डिग्री, नवादा में दो दशमलव तीन डिग्री, बेगूसराय में एक डिग्री, दरभंगा में एक डिग्री, मुजफ्फरपुर में एक दशमलव चार डिग्री, सुपौल में दो दशमलव दो डिग्री, अररिया में दो दशमलव दो डिग्री, पूर्णिया में दो दशमलव दो डिग्री, कटिहार में एक दशमलव एक डिग्री अधिकतम तापमान ऊपर चढ़ा है। भागलपुर के अधिकतम तापमान में दो दशमलव एक डिग्री की बढ़ोतरी हुई है। इस वजह से दिन में गर्मी की स्थिति राज्य भर में बनी है। मौसम विभाग के निर्देश निर्देशक विवेक सिन्हा ने बताया कि कुछ दिन पूर्व ही मौसम विभाग ने राज्य भर में सामान्य से ऊपर अधिकतम और न्यूनतम तापमान में बने रहने का अनुमान किया था। राज्य भर में तापमान में बढ़ोतरी की स्थिति पूर्वानुमान के मुताबिक ही देखी जा रही है। हालांकि उत्तर बिहार की ओर आंशिक बादलों की स्थिति अगले दो तीन दिनों में बन सकती है।